नमस्कार आदाब आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल अपना सुल्तानपूर में आज मैं पहुच चुका हूँ सुल्तानपूर के ही धर्ती पे ये देखेंगी कि हम कुड़वार बलाक के मात्र पांच किलो मीटर की दूरी पर ये गढ़ा ये अगर गढ़ा की बात की जाए तो इतिहास के सुनहरे अच्छरों में भी इसका नाम आता है और इसके पीछे देखेंगे ये कवीर मठ है ये रास्ता है सीड़ियों दौरा उपर चढ़ने के लिए तो चलते हैं अंदर और दिखाएंगे आपको अंदर का क्या है नजारा और बाबा वहां कुछ जानकारी देंगे हमें किस तरह से बाबा यहां पर अपना जीवन अप हुआ कि यह देखिया यह पुराना अबहुत पुराना लगता है कि बहुत पुराना करीब 50 1, साथ साल पुराना है ये खपड़े खपड़ा या जोपड़ी कहें जोपड़ी कह सकते हैं कि जोपड़ी है जोपड़ी से ही होके गुजरता आई ये पहले खपड़ा आई ये ये कमस्कम दस सीड़ी वहाँ पे चड़े फिर पांच सीड़ी उपार चड़े अब ये पांच से इस पर चड़ेंगे हम और पहुचेंगे कबीर मठ में मैं पहुच चुका हूँ इस समय कबीर मठ के अंदर कबीर मठ में देखिए कि इस तरह से सुंदरता आपको दिखाए देगी यहां पर लिखा है साइब बंदगी अब फूलों से सवारा गया है इसको देखेंगे यहां पर फूल बना हुआ है फूलों से सवारा गया है यह फूल जो है लोगों को आकर्सित करता है इतिहास में गवा है कि और यह जो देखेंगे चान यह चान क्या जोपड़ी जो बाबा की कुटिया रमाते हैं यहां पर चान की चौड़ाई कि करीब छे इंच छे से साथ इंच है और इसके पीछे लेयर लगती चली गई है यह लेयर एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यार पंदरा लेयर है पंदरा लेयर की च्छान है अब सब्द लिखा है सट्य नाम कि रिष्ट सब्द का ही नाम होता है यहां पर कुवाएं को जो है ढखें है इसको पतरा लगा करें यह देखिये कुवा अमारे जो कैमरा मैन हैं उनको बता दें कि पुआ दिखा दें कुवा कितना गहरा है करीब सौफिट गहरा होगा है इसी के बगल में चलते जीदे अब पहुत चलते हैं हमें मंदिर के सामने मंदिर के सामने देखें गे तो हमारे साथ में यह बाबा जी बैठेव को यह लिखा सथ नाम कवीर मथ संत देस सथ गुरु कवीर बिज्ञान आस्रम कवीर मत अमर दास साहिब गड़ा ग्रंट कोडवार जिला सुल्तानपूर ये बाबा कित मत में आप ही रहते हैं क्या नाम है बाबा अमर दास अमर दास आप ही यहां के महंत हैं हमें महंत हैं टो कितने देनों से यहां पर हैं हमको बहुत दिन खरीच साल को हो गया चालीच साल से ही समठ में क्या सुखव सुभ़ाएं हैं आपको आप अब दो कुछ नहीं राता है ना रास्ता हम को मिली न पानी पिने की रास्ता है ना भी जली है परिशानी लाख है कोई चीज कर साधन कोई सरकार से अपनी बातों को वहां तक पहुचाने काम किया अब सरकार को पहुचाने को बात हमको बहुत किया लेकिन कोई पहुचा नहीं पाया को जाता है आँसरों के वहां से उस्चे स्थाटने करके नहीं सब्सक्रांद को जाता है कि helpful कोई बाते हो आपको अटता नहीं ऐसे चलता IT can तो आपके लिए भोजन नहीं लेके आएंगे नहीं भोजन नहीं लेके खाती नहीं अच्छा हमारी बनाएंगे तब खाएंगे तो कितने पुरानी यह जो आपका यह मठ है यहां से देखा जाये तो बहुत विसाल लायक पेड़ है करीब अभी राजा कुलवार की राजा कुलवार के रहने हो इस पाहले का आपके जानकारी में नहीं है कि कितना पुराना मठ है लोग बताते हैं कि बहुत पुराना मठ है ठीक है हम बच्छा अपन से देख जब से आयत अब से देखते हैं और जो यह सब बनी हुई है ये सुस्पृ संटन की रा divided बहरा यह चुंदर मांके स्माधि है जितने मांत यहां बुजा चुक है तो चया बने हमको नहीं मिला है और दरशने शाने में से जाने में यह बगल में बरुन की पेर है वहां जहां यह गरदिया का कुवा है वहां पर बंदारा हुआ था बंदारा हुआ था इतिहास में भी लिखा रहता है कि बुद्धा जी गढ़ा सुल्टानपूर में आये थे यहां से करीम हमारे मठ के जो बायर आये उसमें से उनका बुद्ध भगवान का है जो इतिहास में लिखा है वह क्या है वह इतिहास नहीं इतिहास में नहीं नहीं कुछ पैसा आया था विकास हुआ कि नहीं हुआ। कभी क्या नाम कभी यह गढ़ा वजयत हुआ। अव क्या नाम का निकन और नंद महार। ये त्याज बिस बन होए छे लेकिन चाज में और सब बन गया लेकिन हमारा नहीं बना पड़ा रही है चलिए दर्सको मैंने आपको बताया कि मैं इस समय गढ़ा में हूँ गढ़ा के हमारी जो ये महंत कभीर मट के महंत हैं इनसे खास बात चीत हुई है इन्होंने अपना दुख बताया है कि कोई भी राजनेतिक पाल्टियां हो ये समाज से भी कोई नहीं आया अभी तक हैं पर बता रहे रहें कि रास्ते तक यहां पे नहीं है कि राश्टा João चाहिए आने जाने के लिए रास्ता यहीं आप कोई इनकि यह.- रास्ता आप की मांग है कि रास्ता बनना चाहिए दर्सकों आप से निवेदन है कि इस वीडियो को अधिक सेयर करें कि सरकार तक पहुचे और इनकी जो समस्या है रोड की यह टूरिस्ट पाइले से गड़ा इतियास में भी सुनार्य अच्छरों में लिखा जाता है कि यह इन अरूपता आए जीने भी आाप बताया था कि यह समाधी यहीं के रहने वाले महंत लोग yer महंत लोगों की ही समाधी है और पीइछे चलते हैं आपको दिखाएंगे जो सबसे बड़े महंत थे यहां पहता रही जब कूरी बन रही थी वहाँ पे खतम हो गया था तेल तो वो यहीं बगल में गोमती नदी है गोमती नदी के बगल से लाके दो बार चलिए गोमती नदी के पास चलते हैं आपको दिखाते हैं बाबा ने जो बताया है गोमती नदी से लाके दो तीन पानी लाके डाल दिये यहीं से बाबा पानी लाके पूरा पूरी अपना बनवाए थे ऐसा बाबा बता रहे हैं बाबा कह रहा है कि इसी नदी से पानी लाके पूरी बनाई गए थी यह वही नदी है गोंती नदी आप देखेंगे ति इतिहास में के सुनहरे अच्छरों में भी गोंती नदी का नाम आता है तो यह गोंती नदी थी मैं आपको फिर से चल लए हैं लेके इस तरह जो इनकी कुटिया है कुटिया किस तरह से सजा के रखे हुए हैं बाबा अपनी कुटिया को है यहां पर बाबा का कुटिया किस तरह से है यहां पर बरतन बाबा रखे हुए हैं महानत जी हैं कभीर पंथी लोग हैं यह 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 रहा般 किनका अंको लगता है इतनाwhy अ बाबा का यहीं पर बनता है खाना बाबा का यह खपड़े का घर है यह लाइट देखे यहां पर लगी हूँ है लाइट यहां पर रखे हैं यहां पर लाइट की बेवस्था नहीं है you see you pre Thompsonrée यह सारे बरतन है यह बरतन रखे हुए है काफी बड़े बड़े हां लगता है क्यों यह चलते हैं इतलते हैं अंदर क्या है इनका प्रोसेर कि đây से अ क्या यहां आपने पने चीवा अंदर में बनाए थी और यह करा अभी तक रखा गया अभी तक साफ नहीं हुआ है यह करा यह वही भंडारे का आमको लगता है रखा गया है अब चलते हैं इस चारों तरफ हमारे यह जंगल है जंगल के बीचों में इनका मठ है यह पीछे देखने में करीब 50 फिट नीचे 50 फिट नीचे जो है पूरा जंगलों से भरा हुआ है 50 फिट नीचे जंगल से भरा हुआ है तो यह था बाबा कमठ कवीर मठ जो गढ़ा में इस्थित है अभी आपको हम दिखाएंगे कुछ देर बाद कि किस तरह से है गढ़ा का विकास और इस तरह की वीडिय देखने के लिए हमारी चैनल अपना सुल्तानपुर को लाइक सस्क्राइब और कमेंट जरूर करें कैमरा मैन भोलू जहांगीर के साथ मया निल कुमार सुल्तानपुर से जुड़ी रोजाना वीडियो देखने के लिए अपना सुल्तानपुर चैनल को सस्क्राइब करें